नमस्कार मित्रों, Hindi Gyanshala में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे आधुनिक हिंदी साहित्य के हस्ताक्षर केदारनाथ सिंह जी के बारे में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे केदारनाथ सिंह जी के जीवन परिचय, उनकी प्रमुख रचनाएँ और हमारी अंतरा बुक जो कक्षा बारह में सेकंड लगती है उसके जो दो अध्याय हैं, एक है बनारस और एक दूसरी कविता है दिशा, उसके हम व्याख्या सहित इसका अध्ययन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब। केदारनाथ सिंह, इनका जन्म 1934 ईस्वी में हुआ और इनका निधन 1918 ईस्वी में हुआ। केदारनाथ सिंह जी का जन्म बलिया जिले के चकिया गांव में हुआ था। काशी हिंदू विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए करने के बाद इन्होंने वहीं से आधुनिक हिंदी कविता में बिंब विधान विषय पर पीएचडी उपाधि प्राप्त की। कुछ समय गोरखपुर में हिंदी के प्राध्यापक रहे, फिर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में भारतीय भाषा केंद्र में हिंदी के प्रोफेसर के पद पर रहे और वहीं से उन्होंने रिटायरमेंट लिया। संप्रति दिल्ली में रहकर यह स्वतंत्र लेखन कर रहे थे। केदारनाथ सिंह मूलतः मानवीय संवेदनाओं के कवि है। यह लाइन महत्वपूर्ण है कि केदारनाथ सिंह जी मानवीय संवेदनाओं के कवि कवि हैं। अपनी कविताओं में उन्होंने बिंब विधान पर अधिक बल दिया। यहाँ पर बिंब विधान वह विधा है जिसमें अमूर्त जो हमारी रचना है, अमूर्त जो विधान है उसको मूर्त रूप में, साकार रूप में करना, एक इमेज प्रस्तुत करना, जिसके माध्यम से व्यक्ति जब उस कविता को पढ़ता है तो उसके सामने सचित्र, उसी का समान उसके सामने उसके चित्र उपस्थित होने लग जाते हैं। केदारनाथ सिंह की कविता में शोर शराबा न होकर विद्रोह का शांत और संयत स्वर सशक्त रूप में उभरता है। जमीन पक रही है संकलन में जमीन, रोटी और बेल आदि उनकी इसी प्रकार की कविताएं हैं। संवेदना और विचारधारा उनकी कविताओं में साथ साथ चलते हैं। जीवन के बिना प्रकृति और वस्तुएं कुछ भी नहीं है, यह एहसास उन्हें अपनी कविताओं में आदमी के और समीप ले आया है। इस प्रक्रिया में केदारनाथ सिंह की भाषा और भी नम्य और पारदर्शी हो गई है। उनमें एक ऐसी उन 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 कविताओं में ऐसा टेढ़ापन और बेलौसपन आ गया है। बेलौसपन का अर्थ होता है बेबाकपन से जो मन में है वही कहना।
उनकी कविताओं में रोजमर्रा के जीवन के अनुभव परिचित बिंबों में बदलते दिखाई देते हैं। शिल्प की बातचीत में की सहजता, शिल्प में बातचीत की सहजता और अपनापन अनायास ही दृष्टिगोचर होता है। अकाल में सारस कविता संग्रह पर उनको उन्नीस सौ नवासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार और उन्नीस सौ चौरानवे में मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित मैथिली शरण गुप्त राष्ट्रीय सम्मान तथा कुमारन आशन सम्मान, व्यास सम्मान, दयावती मोदी पुरस्कार आदि कई सम्मानों से सम्मानित किया जा चुका है। इसमें यहाँ पर ये बात आती है कि आ, अगर आ, कभी प्रश्न आता है कि केदारनाथ सिंह को कौन से काव्य संग्रह पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, तो यह है अकाल में सारस। और मैथिली शरण गुप्त सम्मान उनको मध्य प्रदेश शासन की तरफ से उन्नीस सौ चौरानवे में दिया गया है। अब तक केदारनाथ सिंह के सात काव्य संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं। यह भी महत्वपूर्ण लाइन लाइन है कि केदारनाथ सिंह के कितने काव्य संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं, सात काव्य संग्रह, जिनमें से हैं बिल अभी बिल्कुल अभी जमीन पक रही है, यहाँ से देखो, अकाल में सारस, उत्तर कबीर और अन्य कविताएं, बाग, टॉल्स्टॉय और साइकिल, कल्पना और छायावाद और आधुनिक हिंदी कविता में बिंब विधान का विकास उनकी प्रमुख आलोचनात्मक पुस्तकें हैं, जिनमें से बिल्कुल अभी अभी इसका जो रचना समय है वो 1960 है, जमीन पक रही है 1980 में है, अकाल में सारस उन्नीस सौ नवासी, उत्तर कबीर और अन्य कविताएं, कल्पना और छायावाद, यहाँ से देखो, बाग, बाग का समय है उन्नीस सौ छियानवे, आधुनिक हिंदी कविता में बिंब विधान विकास में उनकी आलोचनात्मक पुस्तकें हैं। मेरे समय के शब्द तथा कब्रिस्तान में पंचायत, ये इनके निबंध संग्रह हैं। इनके निबंध संग्रह कितने हैं? दो हैं, मेरे समय के शब्द और कब्रिस्तान में पंचायत। हाल ही में इनकी चुनी हुई पुस्तकों कविताओं का संग्रह प्रतिनिधि कविता के नाम से प्रकाशित हुआ है। इनकी कविताओं का संग्रह है प्रतिनिधि कविताएं। उनके द्वारा संपादित ताना बाना नाम से विविध भारतीय भाषाओं का हिंदी में अनुदित काव्य संग्रह हाल ही में प्रकाशित हुआ है। अब देखते हैं बनारस कविता, उसका भावार्थ देख लेते हैं एक बार।
बनारस कविता में प्राचीनतम शहर बनारस की सांस्कृतिक वैभव के साथ ठेठ बनारसीपन पर भी प्रकाश डाला गया है। बनारस शिव की नगरी और गंगा के साथ विशिष्ट आस्था का केंद्र है। बनारस में गंगा, गंगा के घाट, मंदिर, मंदिर के घाटों के किनारे बैठे भिखारियों के कटोरे में जिसमें वसंत उतरता है का चित्र बनारस कविता में अंकित हुआ है। इस शहर में, इस शहर के साथ मिथ की आस्था यानी कि माइथोलॉजिकल जो होती है थिंकिंग, आस्था काशी और गंगा के सानिध्य में मोक्ष की अवधारणा जुड़ी हुई है। कहा जाता है कि का, का, जो भी काशी में आता है उसे मोक्ष मिलता है। गंगा में स्नान करने से, काशी में शिव के दर्शन करने से उन्हें मोक्ष प्राप्त होता है। गंगा में बंधी नाव, एक और मंदिरों और घाटों पर जलने वाले दीप तो दूसरी तरफ कभी न बुझने वाली चिताग्नि, उनसे तथा हवन इत्यादि से उठने वाला धुआं, यही तो है बनारस। यहाँ हर कार्य अपनी रो यानी कि लाइन में चलता है। यह बनारस का चरित्र है। आस्था, श्रद्धा, विरक्ति, विश्वा विश्वास, आश्चर्य और भक्ति का मिला जुला रूप बनारस है। यहाँ पर बनारस में आपको आस्था देखना दिख जाएगी। आस्था यानी शिव के प्रति जो आस्था है, श्रद्धा है, भक्ति है, विरक्ति है। यहाँ पर जब हम जलती हुई चिताओं को देखते हैं तो हमें विरक्ति का जो एहसास होता है। विश्वास, आश्चर्य और भक्ति तीनों का मिला जुला रूप है बनारस। काशी की अति प्राचीनता, आध्यात्मिकता और भव्यता के साथ आधुनिकता का समारा समाहार बनारस कविता में मौजूद है। यह कविता एक पुरातन शहर के रहस्यों को खोलती है। बनारस एक मिथक शहर बन चुका है। इस शहर की दार्शनिक व्याख्या यही कविता करती है। कविता भाषा संरचना के स्तर पर सरल है और अर्थ के स्तर पर गहरी है। कविता का शिल्प विवरणात्मक होने के साथ ही कवि की सूक्ष्म दृष्टि का भी परिचायक है। यहाँ पर बताया गया है कि बनारस जहाँ एक एक तरफ पुराना शहर है बनारस और दूसरी तरफ है एक नया शहर। जहाँ पुराने शहर में अभी भी वही आस्था है, जो मिथ की जो आस्था है वो चली आ रही है। यहाँ पर गंगा घाट आपको देखने को मिल जाएंगे, शिव जी के मंदिर हैं, वहाँ के घंटियाँ हैं, वहाँ के जो घंटियों के जो आवाज़ है उससे जो विरक्ति का जो भाव होता है वो हमें देखने को मिलता है।
कविता है बनारस। इस शहर में बसंत अचानक आता है और जब आता है तो मैंने देखा है लहर तारा और मडुआडीह की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर और इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। इस पंक्ति में कवि कह रहा है कि जब भी बनारस शहर में बसंत जो आता है वो अचानक से प्रवेश कर देता है और जब भी वह आता है तो लहरतारा और मडुआडीह जो वहाँ के मोहल्ले हैं वहाँ से एक धूल का बवंडर, यानी जिसको हम लोक भाषा में कहते हैं बबूलिया, वह उठने लगता है और ऐसा लगता है जैसे इस बनारस शहर की जीभ धूल से भर गए भर के किरकिरी सी हो गई हो, मुंह में धूल चली गई हो। जो है वह सुगबुगाता है, जो नहीं है वह फेंकने लगता है पचकियाँ। यानी कि जो अस्तित्व हमें है वह तो सुगबुगाता है, यानी कि बोलने लग जाता है। बोलने का जो एक सुगबा अंदर ही अंदर जो बोलने का जो भाव रहता है वो उसे सुगबुगाहट कहते हैं। और जो नहीं है, जो निर्जीव है, जो अस्तित्व में नहीं है, वह अपना अपने को अंकुरित करने लग जाता है। आदमी दशाश्वमेध पर जाता है और पाता है घाट का आखिरी पत्थर कुछ और मुलायम हो गया है। यहाँ पर गंगा के घाट जो है, जिसका एक नाम है दशाश्वमेध, ये काफ़ी प्राचीन और प्रसिद्ध घाट है। यहाँ पर जाता है जब कवि, तब उसे लगता है जैसे कि वहाँ का जो आखिरी छोर का जो पत्थर है, जबकि पत, वो मुलायम हो गया है। जबकि पत्थर का जो गुण होता है वो कठोरता लिए होता है, पर यहाँ पर बनारस में जब पत्थर भी है वो मुलायम हो जाता है। सीढ़ियों पर बैठे बंदरों की आंखों में एक अजीब सी नमी है। जब बना, बनारस में बसंत आता है तो सीढ़ियों पर जो बैठे हैं, घाट के किनारे जो बंदर बैठे हैं, उनकी आंखों में एक अजीब सी नमी आ जाती है और अजीब सी चमक से भर उठता है भिखारियों के टोकरों का निचाट खालीपन। वहाँ पर जो भिखारी रहे हैं वहाँ पर उनके जो कटोरे में धीरे धीरे बसंत उतरता जाता है और उनका जो कटोरा है वह एक अजीब सी चमक से भर जाता है। तुमने कभी देखा है खाली टोकरों में बसंत का उतरना? यहाँ पर कवि प्रश्न कर रहा है कि क्या तुमने आपने कभी देखा है बसंत का टोकरों में कटोरों में उतरना? यह शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता भी है और इसी तरह खाली भी होता है यह शहर। कवि यहाँ कह रहा है कि यह शहर जो है इसी तरह खुलता है जब समय जो सुबह होती है, प्रातःकाल जो होती है, तब यह इसी तरह खुलता है। दिन भर में ये इस इसी तरह भरा भरा सा रहता है और रात्रि के निशब्दता में यह खाली हो जाता है। इसी तरह रोज रोज एक अनंत शव ले जाते हैं कंधे अंधेरी गली से चमकती हुई गंगा की तरफ। माना जाता है कि गंगा जो है मोक्षदायिनी गंगा मानी जाती है और जो शव है उन्हीं घाटों पर उनका अंतिम संस्कार किया जाता है और उन्हीं से उनको मुक्ति प्राप्त होती है। इस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, धीरे धीरे लोग चलते हैं, धीरे धीरे बजते हैं घंटे, शाम धीरे धीरे होती है। यहाँ पर जो बताया गया है कि शहर, बनारस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, यहाँ के लोग जो हैं वह भी धीरे धीरे ही चलते हैं और यहाँ पर शाम जो होती है वो भी धीरे धीरे ही हो जाती है। यह धीरे धीरे होना धीरे धीरे होने की सामूहिक लय है, दृढ़ता से बांधे हैं समूचे शहर को। ये जो धीरे धीरे होना है, कवि कहता है कि यहाँ पर जो धीरे धीरे जो हो रहा है, सब कुछ जो गतिविधियाँ हो रही हैं वो जो धीरे धीरे हो रही हैं, वह वो ही एक ऐसा कारण है जिसकी वजह से सभी लोग यहाँ के जो सभी कार्य हैं, व्यापार हैं, सभी हैं, वो एक दूसरे से बंधे हुए हैं। इस तरह ही इस तरह की कुछ गिरता नहीं है, कुछ हिलता नहीं है, कुछ भी जो कि जो चीज़ जहाँ थी वहीं पर रखी है। यानी कि इस शहर में जो जहाँ है, जो प्राचीन शहर कहा जा सकता है, आस्था का शहर है, शिव मंदिर भी वहीं है, आदि जो जितने भी घाट हैं, पुराने घाट हैं, वो भी वहीं के वहीं हैं। यानी कि जो चीज़ जहाँ रखी हुई है वहाँ से वो हिली नहीं है। कि गंगा वहीं है, कि वहीं पर बंधी है नाव, कि वहीं पर रखी है तुलसीदास की खड़ाऊ बरस सैकड़ों बरस से। यहाँ पर गंगा के किनारे बनारस शहर में तुलसीदास जी की खड़ाऊ रखी गई है, जो वो तुलसीदास जी अपने समय में जब पहनते थे उस खड़ाऊ को वहाँ पर रखा गया है, तो वो भी वहीं की वहीं है। और गंगा के किनारे पर जो नाव बंधी है वो भी वहीं बंधी हुई है। कभी सही साँझ में बिना किसी सूचना के घुस जाओ इस शहर में, कभी आरती के आलोक में। कि कभी-कभी आपको अगर इस शहर को देखना है तो सही साँझ में, कभी सुबह और साँझ के जो समय होता है उसमें आप बिना सूचना के ही यहाँ चले जाओ। इस आरती के प्रकाश में इस शहर को आप देखो, ऐसा ऐस, इसे अचानक देखो।
अद्भुत है इसकी बनावट, यह आधा जल में है, आधा मंत्र में है और आधा फूल में। जब हम बनारस को देखते हैं तो हमें लगता है कि यह जैसे आधा गंगा के जल में है, आधा शिव के मंत्रों में है और आधा शिव के मंत्रों में और फूलों में है। आधा शव में है, आधा नींद में है, आधा शंख में है। अगर ध्यान से देखो तो यह आधा है और आधा नहीं भी है। जो है खड़ा वह खड़ा है बिना किसी स्तंभ के, जो नहीं है उसे थामे हैं राख और रोशनी के ऊंचे ऊंचे स्तंभ। यानी कि जो यहाँ पर खड़ा है वह बिना ही किसी सहारे के खड़ा है और जो नहीं सहारे से नहीं खड़ा है, यानी कि जो मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं, वह राख और रोशनी, गंगा की जो निर्मल धारा है उसकी जो रोशनी है उसी की रोशनी में स्तंभ पर खड़े हैं। आग के स्तंभ और पानी के स्तंभ, धुएं के, खुशबू के, आदमी के उठे हुए हाथों के स्तंभ। किसी अलक्षित सूर्य को अर्घ देता हुआ अर्घ शताब्दियों से इस तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा है यह शहर, अपनी दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर। यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि उस अलक्षित सूर्य की तरफ यह अर्घ देता हुआ कई कई पीढ़ियों से, कई कई शताब्दियों से यह ऐसे ही खड़ा है शहर इसी गंगा के जल में, जहाँ एक और पुरातन जो पुराना शहर है बनारस, वहीं दूसरी ओर आधुनिक आधुनिकता को ओढ़े हुए नया जो शहर है, दोनों ही एक साथ खड़े हैं। पुराना जो शहर है वो अपनी आधुनिकता से बिल्कुल ही बेखबर है। इसके बाद जो हमारी दूसरी कविता है दिशा, उसका पाठ कर लेते हैं। हिमालय किधर है? मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहा था। उधर उधर उसने कहा, जिधर उसकी पतंग भागी जा रही थी। मैं स्वीकार करूं, मैंने पहली बार जाना हिमालय किधर है। इस कविता के माध्यम से जो कवि हैं वो कह रहा है कि बालक जो है निश्चल है, स्वाभाविक और सरलता और सहज प्रवृत्ति से अपना उत्तर दे रहा है कि जिधर मेरी पतंग जो जहाँ भागी जा रही है वही तो है हिमालय। बच्चे यथार्थ को अपनी ढंग से ही देखते हैं। कवि का ये जो बाल सुलभ संज्ञान है वह उसे मोह लेता है। बालक का हृदय के समान ही सहज और सरल होता है, वह अपनी सीमा के अंदर ही सोचता है। कवि कहता है कि जब उसे हिमालय के बारे में पता जानना था तो उसने एक स्कूल के बच्चे से पूछा कि हिमालय कहाँ है, तो बच्चा अपनी सहज भाव से उसे उत्तर देता है कि जहाँ मेरी पतंग भागी जा रही है उधर ही है स्कूल।
उधर ही है, सॉरी हिमालय। तो फिर कवि इसमें यहाँ पर कवि को स्वीकार करना होता है कि बाल सुलभ जो मन है उसी की बात को मानता है और पहली बार उसने कवि ने जाना कि हिमालय किधर है। इसके बाद हम जो बनारस कविता है उसके जो कठिन शब्दार्थ हैं उन्हें देखते हैं। लहर तारा और मुडवाडीह ये बनारस के दो मोहल्लों के नाम हैं। बवंडर, अंधड़ होती आंधी और जिसको हम आ, हमारी लोक भाषा में कहते हैं बबूलिया। सुगबुगाना जागरण या जागने की क्रिया। पचखियाँ अंकुरण बीज से निकलना। निचाट बिल्कुल एकदम खाली सा। सही साँझ शाम की जो शुरुआत है। स्तब्ध स्तंभ यानी कि खंबा। अलक्षित अज्ञात न देखा हुआ। अर्घ पूजा के सोलह उपचारों में से एक दूब दूध चावल आदि से मिला हुआ जल जो देवता के सामने श्रद्धापूर्वक चढ़ाया जाता है। अर्घ। दशाश्वमेध बनारस का एक घाट का नाम जहाँ पूजा स्नान आदि होता है। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको मेरा प्रयास पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए इसे। धन्यवाद।